हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने HDS TUTORIAL पर स्वागत है। तो देखिए, जैक बोर्ड class 9 का अगला weekly test 23 December को है।
रिक्त स्थानम पूरयत, रिक्त स्थानों की पूर्ति करें।
23 December को आप लोगों का मैथ का weekly test है, अच्छी तरीके से तैयारी कीजिए। यहाँ पर मैं आप लोगों को वेरी वेरी important Question बताऊंगा, सभी Question काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। अच्छी तरीके से आप लोग सभी Question को याद कर लीजिएगा और वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए, फुल मार्क्स 40 का ही रहेगा और आपका 90 मिनट का समय रहेगा। तो चलिए बिना देर के हम लोग Question की ओर बढ़ते हैं। देखिए, वृत्त और रचनाएं दो चैप्टर से आप लोगों का इस बार Question आने वाला है। पहला Question देखिए, वृत्त का केंद्र वृत्त के खाली स्थान में स्थित होता है। ये एक वृत्त है, वृत्त का केंद्र कहाँ रहेगा? अंदर वृत्त का। पहला ऑप्शन देखिए बहिर्भाग यानी कि वृत्त के बाहर। दूसरा ऑप्शन है अभ्यंतर यानी कि अंदर में वृत्त का। तीसरा ए और दो दोनों, चौथा इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा अभ्यंतर। ये वृत्त है, वृत्त के अंदर को ही अभ्यंतर कहते हैं, अंदर रहता है केंद्र। फिर देखिए नेक्स्ट सेकेंड Question, एक बिंदु जिसकी वृत्त के केंद्र से दूरी त्रिज्या से अधिक हो वृत्त के खाली स्थान में स्थित होगा। ये देखिए एक यहाँ पर वृत्त है और त्रिज्या यहाँ तक है, लेकिन त्रिज्या से अगर ज़्यादा दूर जाएंगे हम लोग तो वृत्त से बाहर निकल जाएंगे, तो ये बहिर्भाग हो जाएगा। ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, बहिर्भाग में स्थित होगा। फिर देखिए नेक्स्ट अगला 3 नंबर, वृत्त की सबसे बड़ी जीवा वृत्त का क्या होता है? देखिए ये एक वृत्त है और फिर ये जो ग्रीन, ग्रीन, ग्रीन कलर से मैं खींच रहा हूँ ये जीवा है। यहाँ पर जीवा बहुत सारा हम लोग खींच सकते हैं। तो सबसे बड़ा जीवा क्या होता है? सबसे बड़ा जीवा वृत्त का व्यास होता है। ऑप्शन नंबर पहला देखिए त्रिज्या, दूसरा व्यास, तीसरा जीवा, चौथा वृत्तखंड। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा, सबसे बड़ा जीवा व्यास होता है। फिर देखिए नेक्स्ट 4 नंबर, एक चाप खाली स्थान होता है जब इसके सिरे एक व्यास के सिरे हों, एक चाप खाली स्थान होता है। तो देखिए पहला ऑप्शन है अर्धवृत्त, वृत्त, वृत्तखंड, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला वृत्तखंड। एक चाप वृत्तखंड होता है जब इसके सिरे एक व्यास सिरे हो। चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट अगला 5 नंबर, वृत्तखंड एक चाप तथा खाली स्थान के बीच का भाग होता है। वृत्तखंड एक चाप तथा त्रिज्या के बीच का भाग होता है या व्यास के बीच का भाग होता है या जीवा के बीच का भाग होता है या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा जीवा। एक वृत्त एक चाप तथा जीवा के बीच का भाग होता है। फिर देखिए नेक्स्ट 6 नंबर, एक वृत्त जिस तल पर स्थित है, एक वृत्त जिस तल पर स्थित है उसे खाली स्थान भागों में विभाजित करता है। एक वृत्त जिस तल पर स्थित है उसे एक भागों में, दो भागों में, तीन भागों में या चार भागों में विभाजित करता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा, 3 भागों में विभाजित करता है।
फिर देखिए नेक्स्ट अगला सात नंबर, केंद्र को वृत्त पर किसी बिंदु से मिलाने वाला रेखाखंड वृत्त का त्रिज्या होती है। पहला ऑप्शन है सत्य, दूसरा असत्य, तीसरा सूचना अपर्याप्त, चौथा इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला सत्य है। यह वाक्य बिल्कुल सत्य है, इसे आप लोग याद कर लीजिएगा, important Question है। फिर देखिए नेक्स्ट आठ नंबर, आठ नंबर का Question है, एक वृत्त में समान लंबाई की परिमित जीवाएं होती है। एक वृत्त में समान लंबाई की परिमित जीवाएं होती है। सत्य, असत्य, सूचना अपर्याप्त या चौथा ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला असत्य। एक वृत्त में समान लंबाई की परिमित जीवाएं होती है, असत्य है। फिर देखिए नेक्स्ट नौ नंबर, नौ नंबर का Question है, यदि एक वृत्त को तीन बराबर चापों में बांट दिया जाए तो प्रत्येक भाग दीर्घचाप होता है। पहला ऑप्शन है असत्य, दूसरा सत्य, तीसरा सूचना अपर्याप्त, चौथा इनमें कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा असत्य है। इसे भी आप लोग याद कर लीजिएगा। फिर देखिए नेक्स्ट, यहाँ पर देखिए तीन बराबर चाप में बांटने का बात हो रहा है तो भाग सभी बराबर ही होगा, यहाँ पर दीर्घ के जगह बराबर चाप होना चाहिए था। फिर देखिए नेक्स्ट अगला दस नंबर, वृत्त की एक जीवा जिसकी लंबाई त्रिज्या से दोगुनी हो वृत्त का व्यास है। सत्य है, असत्य है, अपर्याप्त सूचना या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला, ये बिल्कुल सत्य है। तो दसों Question को याद कर लीजिएगा। अब हम लोग बढ़ते हैं दो एक्स्ट्रा Question की ओर। वैसे दस Question ही आएगा, पिछले बार ज़्यादा Question पूछा गया था, इस बार शायद ज़्यादा भी Question पूछा जा सकता है, तो सभी Question को याद कर लीजिएगा। देखिए ग्यारह नंबर, एक त्रिभुज एबीसी की रचना संभव है यदि बी सी बराबर आठ सेंटीमीटर, कोण बी बराबर पैंतालीस डिग्री और A B minus A C कितना होना चाहिए? दो सेंटीमीटर, तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर, चार दशमलव पाँच सेंटीमीटर या आठ सेंटीमीटर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा, A B minus A C तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर होना चाहिए। फिर देखिए नेक्स्ट बारह नंबर, एक त्रिभुज ए बी सी जिसमें ए बी बराबर चार सेंटीमीटर, कोण ए बराबर साठ डिग्री है की रचना संभव नहीं है यदि बी सी और ए सी का अंतर, यहाँ पर रचना संभव नहीं है बोल रहा है, ठीक है। तो देखिए पहला ऑप्शन है तीन दशमलव पाँच, दूसरा चार दशमलव पाँच, तीसरा तीन सेंटीमीटर, चौथा दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौथा दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर। इसे आप लोग याद कर लीजिएगा। तो इस तरीके से एमसीक्यू Question कंप्लीट हो जाता है। अब हम लोग पढ़ते हैं कुछ subjective Question की ओर। देखिए यहाँ पर पहला Question, सिद्ध करें कि प्रत्येक वर्ग चक्रीय चतुर्भुज होता है। प्रत्येक वर्ग चक्रीय चतुर्भुज होता है, सिद्ध करना है। देखिए ये एक वृत्त है, वृत्त के अंदर अगर हम लोग एक इस तरीके से चतुर्भुज बना दें तो इसको चक्रीय चतुर्भुज बोलेंगे। देखिए हल, माना कि ए बी सी डी एक वर्ग है। यहाँ पर देखिए ए बी सी डी एक वर्ग है। हम जानते हैं कि कोण ए बराबर कोण बी, कोण ए बराबर कोण बी हो जाएगा बराबर कोण सी बराबर कोण डी। वर्ग में प्रत्येक जो कोण है वो नब्बे डिग्री होता है, बराबर नब्बे डिग्री होता है, इसको लिखना है। अब देखिए कोण ए प्लस कोण सी, कोण ए प्लस कोण सी बराबर हो जाएगा कोण बी प्लस कोण डी का, और दोनों किसके बराबर हो जाएगा 180। ठीक है, ए और सी को जोड़ेंगे तो 180 हो जाएगा, और ए सॉरी यहाँ पर बी, बी और डी इसको जोड़ेंगे तो भी 180 हो जाएगा, तो यहाँ पर 180 लिख देना है। अतः ए बी सी डी एक चक्रीय चतुर्भुज होगा, इसे आप लोग याद कर लीजिएगा। देखिए आमने सामने का ये दोनों अगर जोड़ने से 180 आ रहा है तो बस चक्रीय चतुर्भुज है। ठीक है, आमने सामने का भुजा को जोड़कर देखना है, तो यहाँ पर तो 180 आ जाएगा क्योंकि 90 90 180 हो जा रहा है। देखिए नेक्स्ट सेकंड Question, सिद्ध करें कि प्रत्येक आयत चक्रीय चतुर्भुज होता है। यहाँ पर भी यही सिद्ध करना है कि ए और सी को जोड़ेंगे तो 180 होना चाहिए और डी को और बी को जोड़ेंगे तो भी 180 होना चाहिए। यही हम लोगों को इनडायरेक्टली सिद्ध करना है। तो देखिए माना कि ए बी सी डी एक आयत है, हम जानते हैं कि कोण ए यहाँ पर बराबर होगा, ठीक है, कोण ए बराबर कोण बी बराबर कोण सी बराबर कोण डी बराबर नब्बे। सभी कोण कितना डिग्री का है, नब्बे डिग्री का है, क्योंकि आयत, आयत का प्रत्येक कोण नब्बे डिग्री होता है। अतः कोण ए प्लस कोण सी, अब देखिए कोण ए कोण सी दोनों को जोड़ देंगे, नब्बे और नब्बे एक सौ अस्सी हो जाएगा, बराबर कोण बी प्लस कोण डी, कोण बी और डी को जोड़ेंगे तो भी एक सौ अस्सी हो जा रहा है। तो बस चक्रीय चतुर्भुज हो गया। चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोण का योग एक सौ अस्सी होता है, अर्थात कोण ए प्लस कोण सी बराबर कोण बी प्लस कोण डी बराबर एक सौ अस्सी। अतः ए बी सी, अतः आयत ए बी सी डी एक चक्रीय चतुर्भुज है। बस आमने सामने इसको और इसको जोड़ने से एक सौ अस्सी होना चाहिए, तो हो गया चक्रीय चतुर्भुज। इसको और इसको जोड़ने से एक सौ अस्सी होना चाहिए, हो तो जा रहा है। चलिए इसका आप लोग जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है सेम टू सेम लिखिएगा, बस यहाँ पर बराबर होगा। ठीक है, इसे आप लोग प्रैक्टिस कर लीजिएगा, important Question है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट अगला Question की ओर। तीन नंबर, तीन नंबर का Question देखिए, यदि किसी चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोण, देखिए किसी चक्रीय चतुर्भुज के दो सम्मुख कोण पाँच अनुपात सात के अनुपात में है तो दोनों कोणों के मान अंशों में बताएं। यानी कि मानकर चलिए ये एक चक्रीय चतुर्भुज है, ये एक चक्रीय चतुर्भुज है, तो यहाँ पर देखिए सम्मुख, दो सम्मुख कोण का अनुपात दिया है पाँच और सात, पाँच और ये वाला सात हो जाएगा, दोनों को जोड़ने से कितना होना चाहिए एक सौ अस्सी। तो इसको हम लोग x मान लेंगे, ऊपर वाला को पाँच एक्स और नीचे वाला को सात एक्स बराबर एक सौ अस्सी, दोनों को जोड़ने से एक सौ अस्सी होता है। तो यहाँ पर देखिए इसी प्रकार लिखिएगा जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है, क्योंकि चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोणों का योग एक सौ अस्सी होता है, तो पाँच एक्स जोड़ सात एक्स अनुपात में जब भी रहेगा तो एक्स देकर सोल्व किया जाता है। ठीक है, तो सात एक्स को पाँच एक्स से जोड़ देंगे बराबर एक सौ अस्सी होना चाहिए।
अब सात और पाँच को जोड़ेंगे तो बारह हो जाएगा, बारह एक्स बराबर एक सौ अस्सी। अब यहाँ पर एक्स का वैल्यू निकालेंगे, बारह को उधर ले जाएंगे तो भाग में हो जाएगा, तो एक सौ अस्सी बट्टे बारह को सोल्व करेंगे तो पंद्रह आएगा, एक्स बराबर पंद्रह आ चुका है। अब पाँच एक्स और सात एक्स यहाँ पर वैल्यू निकालेंगे, आराम से निकल जाएगा। देखिए अतः पाँच एक्स बराबर पाँच गुना एक्स बराबर पंद्रह निकला है, पंद्रह से गुना कर देंगे, पंद्रह पच्चे पचहत्तर, पचहत्तर हो गया एक कोण, ठीक है। इस तरीके से कोई भी एक कोण ये वाला मानकर चलिए पचहत्तर हो गया। फिर देखिए नेक्स्ट सात एक, सात गुना पंद्रह, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, तो नीचे वाला हो जाएगा एक सौ पाँच, दोनों को जोड़ने से तो ऐसे भी एक सौ अस्सी आ जा रहा है। तो इस तरीके से आंसर आ चुका है, इसे आप लोग नोट कर लीजिए, ये दोनों इसका आंसर है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट अगला Question की ओर, चार नंबर। चार नंबर का Question देखिए, चित्र में ओ वृत्त का केंद्र है, ओ यहाँ पर वृत्त का केंद्र है, O B A, O B A यहाँ पर बीस डिग्री दिया हुआ है, एवं ओ सी ए, ओ सी ए यहाँ पर तीस डिग्री दिया हुआ है। तो B A C, B A C ये वाला बड़ा वाला कोण हम लोगों को ज्ञात करना है। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर समझिए, वृत्त है, वृत्त का केंद्र है, ये वाला भी त्रिज्या है, ये वाला भी त्रिज्या है, ये वाला भी त्रिज्या है, त्रिज्या तो बराबर रहेगा। तो देखिए इस तरीके से अगर एक त्रिभुज है और यह समद्विबाहु त्रिभुज है, यानी कि ये दोनों, ये दोनों भुजा बराबर है, तो आमने सामने का कोण भी बराबर हो जाएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है आप लोगों को। तो यहाँ पर देखिए अगर हम लोग ये वाला त्रिभुज को बस देखें ए ओ सी, तो यहाँ पर देखिए ओ सी त्रिज्या है, ओ ए भी त्रिज्या है, और यहाँ पर तीस डिग्री है तो इधर भी ये वाला भी तीस डिग्री हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ये वाला भी तीस डिग्री का हो जाएगा। उसी प्रकार यहाँ पर ये वाला त्रिभुज में अगर हम लोग देखें तो ये वाला कोण जो है ऊपर वाला ये हो जाएगा बीस डिग्री, और दोनों को जोड़ देंगे बीस और तीस तो पचास डिग्री आ जा रहा है ए कोण, ठीक है, बी ए सी का वैल्यू पचास डिग्री आ जा रहा है। तो इसी को हम लोग लिखेंगे इस प्रकार दिया है, देखिए ओ बी ए बराबर बीस, ओ सी ए बराबर तीस डिग्री, ज्ञात करना है कोण बी ए सी बराबर Question मार्क। अब आगे देखिए प्रमाण, त्रिभुज ए ओ बी, त्रिभुज ए ओ बी ये वाला और त्रिभुज ए ओ सी ये वाला त्रिभुज, दोनों त्रिभुज में देखेंगे तो यहाँ पर देखिए ए ओ बराबर ओ बी, ए ओ बराबर ओ बी, ये दोनों भुजा बराबर है, एक ही वृत्त की त्रिज्या है, तो यहाँ पर कोण भी बराबर हो जाएगा। कोण ओ बी ए बराबर कोण ओ ए बी, समद्विबाहु त्रिभुज के कोण, इस तरीके से कोण ओ ए बी बीस डिग्री हो जाएगा, ये वाला बीस डिग्री हो जाएगा, उसी प्रकार ये वाला भी तीस डिग्री हो जाएगा। तो यहाँ पर उसी प्रकार देकर देखिए एक ही वृत्त के दोनों त्रिज्या है, फिर यहाँ पर समद्विबाहु त्रिभुज के कोण है बराबर हो जाएगा, तो कोण ओ ए सी बराबर तीस डिग्री और कोण बी ए सी बराबर कोण ओ ए बी जोड़ कोण ओ ए सी, दोनों को जोड़ देंगे, वैल्यू रख के बीस और तीस तो पचास हो जाएगा, यही इसका आंसर हो गया। इस तरीके से भी आप लोगों से Question पूछा जा सकता है। अब यहाँ पर देखिए मैंने बताया ये दोनों यानी कि बी ए सी पचास डिग्री हो जाएगा, पचास डिग्री। अब आपसे ऐसे भी पूछा जा सकता है बी ओ सी का वैल्यू, बी ओ सी का वैल्यू, ये वाला कोण बी ओ सी का वैल्यू, तो ये कितना हो जाएगा, ये एक सौ हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं अगला Question की ओर। पाँच नंबर, पाँच नंबर का Question देखिए रचना से है, important Question है। एक त्रिभुज ए बी सी की रचना करें जिसमें ए बी बराबर साढ़े तीन सेंटीमीटर, बी सी बराबर साढ़े पाँच सेंटीमीटर एवं कोण बी बराबर साठ डिग्री। तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए बी सी हम लोग चार दशमलव पाँच सेंटीमीटर लाइन खींच देंगे। उसके बाद कोण बी साठ डिग्री है, कोण बी यहाँ पर साठ डिग्री बनाएंगे। तो सबसे पहले चाप को, चाप का सुई को यहाँ पर रखेंगे, फिर एक राउंड इस तरीके से घुमाएंगे और चाप को जिस मेजर से घुमाए हैं उसको छोटा बड़ा किए बिना उसी मेजरमेंट से यहाँ पर सुई को रखना है, फिर पेंसिल को ऐसे काटना है एक बार, साठ डिग्री का कोण बन जाएगा। इसको सीधा मिलाना है इस तरीके से। और देखिए बी ए यानी कि ए बी हम लोगों को चाहिए तीन सेंटीमीटर, तो यहाँ से ए तक तीन सेंटीमीटर मतलब मार्क कर लेंगे। चाप से तीन सेंटीमीटर लेकर यहाँ बी में रखेंगे चाप का सुई को और पेंसिल को इस तरीके से काट लगा देंगे। ठीक है, काट लगाने के बाद इसको सी से मिला देंगे, इजी हो जाएगा, बन गया हमारा त्रिभुज ए बी सी। इसी प्रकार करना है। जैसे यहाँ पर देखिए आपको इस तरीके से लिखना भी है रचना में, रचना के चरण बी सी हम लोग साढ़े चार सेंटीमीटर का एक रेखाखंड खींचे, कोण बी पर सी बी एक्स साठ डिग्री का कोण बनाया, फिर देखिए किरण बी एक्स से बी ए तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर का रेखाखंड काटा और ए सी को मिलाया। इस प्रकार, इस प्रकार त्रिभुज ए बी सी अभिष्ट त्रिभुज बन गया। तो इसे आप लोग प्रैक्टिस कर लीजिएगा, important Question है। अब बढ़ते हैं हम लोग सिक्स नंबर लास्ट Question देखिए, ये भी इंपॉर्टेंट है। सिद्ध करें कि वृत्त के समान जीवा केंद्र पर समान कोण बनाते हैं। समान जीवा यानी कि दो जीवा दिया गया है, देखिए यहाँ पर सी डी और ए बी दो समान जीवा है और हम लोगों को ये दोनों कोण को बराबर सिद्ध करना है। देखिए दिया है किसी वृत्त सी ओ आर में जीवा ए बी बराबर सी डी, ये दोनों बराबर हैं। देखिए सिद्ध करना है कोण ए ओ बी बराबर कोण सी ओ डी, ये दोनों सिद्ध करना है। प्रमाण त्रिभुज ए ओ बी और त्रिभुज सी ओ डी में, ये दोनों त्रिभुज को लेंगे हम लोग, ये दोनों त्रिभुज में देखेंगे तो क्या मिलेगा, C D A B already बराबर है क्योंकि वृत्त का जीवा है, ठीक है, समान जीवा दिया गया है। यहाँ पर देखिए लिख लिया हम लोग यहाँ पर। फिर देखिए ओ ए बराबर ओ सी, ओ ए बराबर ओ सी, वृत्त का एक ही वृत्त की त्रिज्याएं हैं तो बराबर हो जाएगा। उसी प्रकार ओ बी बराबर ओ डी, एक ही वृत्त की त्रिज्याएं हैं, तो इस तरीके से साइड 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 तीनों साइड, यानी कि एस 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 से दोनों जो त्रिभुज है वो सर्वांगसम हो जाएगा। तो इस तरीके से अतः त्रिभुज ए ओ बी सर्वांगसम त्रिभुज C O D S S S सर्वांगसमता कसौटी से, और ये दोनों कोण सी पी सी टी से देखिए प्रूव्ड हो जाएगा, ठीक है। सर्व-, सर्वांगसम त्रिभुज के संगत भुजाएं संगत कोण बराबर होती है, सी पी सी टी का फुल फॉर्म। तो इस तरीके से इसका प्रैक्टिस कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर जितना भी Question बताया मैंने सभी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अच्छे तरीके से आप लोग प्रैक्टिस कर लीजिएगा। और टेस्ट से पहले आप लोगों के लिए मैं और एक सेट अपलोड करूँगा, उसे देखना मत भूलिएगा। दोनों वीडियो को देख लीजिएगा तो आराम से आपका चालीस आउट ऑफ चालीस आ जाएगा, एक नंबर भी नहीं कटेगा, ये मेरी गारंटी है। वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you for watching video. जय हिंद, जय भारत।